इस समय खेतों में सरसों की फसल लगी हुई है। इस वक्त सरसों की फलियाँ पक रही हैं। ऐसे में इस मौसम में किसान किस तरह सरसों की देखभाल करे, साथ ही कटाई के समय किसानों को किन किन बातों का ध्यान रखने की जरूरत है, इस पर पूसा के कृषि विशेषज्ञ डॉक्टर मुकेश कुमार ढिल्लन से बात की दूरदर्शन किसान संवाददाता अशोक बाबू ने।
बसंत ऋतु का आगमन हो चुका है। बसंत ऋतु का नाम मन में आते ही सरसों के पीले पीले खेतों का मोहक चित्र मन में उभर आता है। जी हाँ, सरसों हमारी प्रमुख तिलहनी फसल है और इस समय फल फूल की अवस्था में है, फलियाँ बन रही हैं, तो इसकी उचित देखभाल किस तरह से की जाए, इसके लिए हम बात करते हैं पूसा संस्थान के कृषि विशेषज्ञ डॉक्टर मुकेश कुमार ढिल्लन जी से। मुकेश कुमार ढिल्लन जी, हमें बताइए कि इस समय मौसम को देखते हुए फसल की क्या स्थिति है?
नहीं, मौसम की बात करें, इस बार मौसम में काफ़ी बदलाव रहा है। ज़्यादातर गर्मी का का ही मौसम बना रहा है। इस वजह से फसल इस बार थोड़ा सा समय से पहले पकाई पे आई है। जब हम बात करें गुजरात की, मध्य प्रदेश की या दक्षिण राजस्थान की, वहाँ पे फसल लगभग पकाई की अवस्था में है और कटाई स्टार्ट हो गई है। जहाँ पे हम देखते हैं हरियाणा और हमारा उत्तरी राजस्थान है या उत्तर प्रदेश का कुछ एरिया है, वहाँ पे फसल अभी फली की अवस्था में है और वो पकाई की तरफ अग्रसर है।
इस समय फसल में किस तरह के कीट और रोगों के आने की संभावना बनी रहती है?
इस समय फसल पकाई की तरफ अग्रसर है और किसी भी कीट और बीमारी की कोई आशंका नहीं है जिससे कि बहुत सारा नुकसान होने की संभावना हो और किसान भाइयों को डरने की ज़रूरत नहीं है। इस टाइम पे किसी भी दवाई का इस्तेमाल अनिवार्य नहीं है।
इस समय सरसों की फसल में फलियाँ पकने की अवस्था में हैं, तो किसान बहन भाई फसल की कटाई के समय किस तरह की सावधानियाँ बरतें?
किसान भाइयों को कटाई जब ये खैरे रंग में जो फसल है, थोड़ा सा ज़्यादा सूखने ना दें, थोड़े से दरदरे और थोड़ा सा जिसमें कि एक भूरे से रंग में आती है, उस टाइम पे किसान भाई इसकी कटाई करें। और कटाई के बाद वो जहाँ पे हमारा घाई एरिया है उसमें फसल को ज़्यादा समय तक ना पड़ा रखें, क्योंकि उसमें एक बगराड़ा नाम का कीट आता है। मौसम भी थोड़ा सा गर्म है और इस समय उस कीट के आने की संभावना है, जिसमें कि जो फलियों से और इसके दानों सरसों के दानों से ये रस चूसते हैं और वो थ्रेसिंग फ्लोर पे भी और गहाई एरिया में भी अच्छा खासा नुकसान कर सकते हैं। तो किसान भाई ध्यान रखें, वहाँ ज़्यादा टाइम तक इस फसल को ना पड़ा रहने दें और गहाई के बाद जितना भी मलबा है उसको वहाँ पे वहाँ से तुरंत उठा लें। मैं किसान भाइयों को एक सलाह और देना चाहूँगा कि फसल की कटाई टाइमली करके, समय पे करके और उसको जितना जल्दी हो सके अपना निकाल के और घर में लेकर जाएं। इस बार उम्मीद है कि मौसम ख़राब होने की आशंका है, समय समय पर बादल भी आते हुए दिखाई दे रहे हैं और ये ना हो कि बारिश की वजह से हमारी फसल ख़राब हो।
जी धन्यवाद। तो अभी आपने जाना कि सरसों फसल की उचित देखभाल किस तरह से की जाए। मैं किसान चैनल से अशोक बाबू, मौसम खबर के लिए।